नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे कार्यक्रम साओल यानी science and art of living में। मैं हूं आपके साथ शिखा और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं heart care and lifestyle expert doctor Bimal Chhajer, जो कि पहले एम्स में कंसल्टेंट थे और जिन्होंने उसके बाद शुरुआत की है साओल ऑर्गेनाइजेशन की, जिसमें बताया जाता है कि बिना चीड़-फाड़ के, बिना किसी सर्जरी के किस तरीके से हार्ट पेशेंट को हम ठीक कर सकते हैं। तो आगे अपनी बातचीत को जारी करते हैं और डॉक्टर बिमल से पूरी इन्फॉर्मेशन लेते हैं इसके बारे में। Doctor Bimal, welcome to the show.
नमस्कार।
सबसे पहला सवाल डॉक्टर साहब यहाँ पर, जैसा कि आप लगातार गाइड कर रहे हैं हमारे व्यूअर्स को कि अगर आप हार्ट पेशेंट हैं तो आपको किसी सर्जरी की आवश्यकता नहीं है, तो फिर उसके बिना किस तरीके से आप अपने ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू हार्ट पेशेंट को ठीक करते हैं?
देखिए, हार्ट की बीमारी का मतलब है कि उनके हार्ट के आर्टरीज़ के अंदर, हार्ट को जो ट्यूब ब्लड सप्लाई करती है उसके अंदर चर्बी की लेयर जम जाए, cholesterol और ट्राइग्लिसराइड जम जाए और उनको जमने के लिए मदद करती है हाई ब्लड प्रेशर, स्मोकिंग, वजन ज़्यादा होना या डायबिटीज़ या एक्सरसाइज नहीं करना, ज़्यादा तनाव होना, ये सब कारण की वजह से हार्ट की बीमारी होती है और हम उसी पे ही अटैक करते हैं। हम बोलते हैं जो कारण है उनको अगर हम हटा लें तो हार्ट की बीमारी होएगी नहीं, ये प्रिवेंशन है। और फैट की सप्लाई पूरी बंद कर दें तो उससे बॉडी में जो फैट की ज़रूरत है वो पूरी कहाँ से होगी, वो बॉडी से अंदर से निकाल निकाल के यूज़ होगी और उससे ब्लॉकेज कम हो जाती है। और इसी को बोलते हैं रिवर्सल ऑफ heart disease. मतलब हार्ट का पेशेंट अगर ऑपरेशन नहीं करना चाहता है, हार्ट अटैक नहीं चाहता है, तो वो रिवर्स करे। उसका मतलब क्या है, उसकी पूरी एजुकेशन होनी चाहिए, उनको वॉकिंग करना चाहिए, उनको एक्सरसाइज करना चाहिए और उनको खाने में चेंज लाना चाहिए। और उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है zero oil का खाना बनने का प्रोसेस। इसके लिए हम लोग ने बहुत सारा zero oil के खाने का बंदोबस्त करवाया है।
जी बिल्कुल, जैसा कि आपने बोला कि सबसे इम्पॉर्टेंट है इसमें कि zero oil का खाना, ये क्या है zero oil की कुकिंग? और इसमें एक और बात यहाँ पर कि आप बार-बार इस पर क्यों इतना एम्फेसिस करते हैं, किस तरीके से ये फ़ायदेमंद है हार्ट पेशेंट के लिए?
देखिए, आपने किचन में कभी खाना बनाने के बाद जो बगल वाली टाइल्स है, जहाँ पे कुकिंग रेंज रखी है, उसके बगल वाली टाइल्स में हाथ लगा के देखिएगा, एक तेल का लेयर चिपक रहा है।
हम्म। जी।
वही तेल का लेयर अगर एक महीने तक चिपकाने दिया जाए तो धीरे-धीरे वो लेयर जमता जाएगा और यही हार्ट के अंदर हो रहा है।
हम्म।
जो तेल खाने में यूज़ होता है वो अंदर जा जा के ब्लॉकेज बनाते रहता है। जैसे किचन के एग्जॉस्ट फैन में देख लीजिए आप, पूरा तेल का एक लेयर बना हुआ है।
हम्म।
वही लेयर पत्नी घर पे तेल डालती है और वो हस्बैंड के हार्ट के अंदर जमती है। तो समझ लीजिए वो जो ब्लॉकेज बन रही है उसमें एक मेजर कंट्रीब्यूशन है वो ऑयल का। और इसके लिए हम लोग बोलते हैं ऑयल पूरा बंद कर दो, इसको बोलते हैं zero oil कुकिंग। ये जो ऑयल है ये अगर जाती रहेगी खाने में तो वो ब्लॉकेज बनता जाएगा और आगे ब्लॉकेज बनती जाएगी तो हार्ट के मरीज का कंडीशन ख़राब होता जाएगा और उसको आगे हार्ट अटैक होगी और फिर वो ऑपरेशन वगैरह के लिए प्रेशराइज होंगे। पर मैं चाहता हूँ हार्ट का पेशेंट खाने को बदल दे और ये zero oil का खाना चालू कर दे। बिना तेल के रसोई बनना सीखना होगा और इसके लिए हम ट्रेनिंग देते हैं। इसके लिए हमने बहुत सारी किताबें लिखी है, इसके लिए बहुत सारी चीज़ें हम लोग ने बनाई है, हजारों रेसिपीज़ बनाए हैं जो बिना तेल के बनता है।
जी बिल्कुल, चलिए इस इंफॉर्मेशन के बारे में वाकई आपसे बातचीत करूंगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये कि zero oil कुकिंग कैसे करी जाए, लेकिन पहले कॉलर जुड़ चुके हैं हमारे साथ, उनका सवाल जानते हैं।
हाँ।
हेलो।
हेलो।
नमस्कार इम्तियाज जी, बताएं क्या सवाल है आपका?
मेरा पिताजी का एक बार हार्ट अटैक हो गया है
जी। जी।
हाँ हाँ।
और एंजियोग्राफ करके डॉक्टर को वो दो स्टेंट लगा दिया है,
हम्म।
जी।
ठीक है। तो अभी वो पिताजी को कैसे रहना है, खाना पीना क्या करना है और ये दोबारा इसको फिर हो जाएगी क्या?
जी।
देखिए, ये जो हार्ट की बीमारी होती है इसमें जब ब्लॉकेज बढ़ती जाती है तो हार्ट के हॉस्पिटल में अगर गए तो वो लोग बोलते हैं भाई ये ब्लॉकेज में हार्ट अटैक हो जाएगा या हो गई है, आप एक काम कीजिए इतनी इतनी ब्लॉकेज आप वेट नहीं करेंगे, और वो जल्दी जल्दी इतना दिखा के और ज़बरदस्ती सा एक ऑपरेशन का बंदोबस्त करवा देते हैं और ये स्टेंट लग जाती है। पर स्टेंट लगने के बाद भी अगर वही खाना पीना रहे, वही तरीके से चले तो ब्लॉकेज धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। और इसके लिए जो ज़रूरत है वो खाने पीने पे चेंज लाना होगा। आपको cholesterol कम करना है, उसके लिए नॉन वेजिटेरियन खाना बंद रखना होगा और ट्राइग्लिसराइड जो कि तेल है, हर तरह की तेल को छोड़ना पड़ेगा। बिना तेल के रसोई जो हमारी बनती है उस तरह का खाना बनाना होगा। उसके संग वॉकिंग, एक्सरसाइज और उसके संग हर तीन महीने में cholesterol और ट्राइग्लिसराइड ज़रूर चेक करवाएं। और हो सके तो अगर आप कलकत्ता साइड के हैं तो कलकत्ता में हमारी ट्रेनिंग कैंप्स होती है। हमारे इंडिया भर में जहाँ जहाँ ट्रेनिंग कैंप होते हैं उसका एक ध्यान रख लें। हमारे वेबसाइट में चले जाएं W W W saaol dot com और वहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो उस हिसाब से आप उनको लेके आएँ, क्योंकि ये स्टेंट बंद होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आगे अगर स्टेंट बंद होगी तो फिर वो बोल देंगे बाईपास सर्जरी करवा लो और नहीं तो दोबारा स्टेंट लगा लो। तो मैं ये नहीं चाहता हूँ, तो आपको लाइफस्टाइल को बदलना होगा और इसी के लिए आप साओल से कांटेक्ट रखिए।
बिल्कुल दर्शकों, जैसा कि डॉक्टर छाजेड़ ने कहा कि लाइफस्टाइल को चेंज करना होगा और उसके लिए आप साओल को कांटेक्ट कर सकते हैं, डॉक्टर से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं और जो डिफरेंट कैंप्स लगते हैं अलग-अलग सिटीज़ में लगते हैं उनको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, हम बात कर रहे थे यहाँ पर zero oil कुकिंग के बारे में। आपने बोला कि हमें ऑयल बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है, तो फिर हम इससे क्या समझें कि हमें बॉइल्ड फूड खाना चाहिए या स्पेशली हार्ट पेशेंट को तो बॉइल्ड फूड ही खाना चाहिए?
नहीं, एक बात याद रखिए, बिना ऑयल और बॉइल्ड में बहुत फ़र्क है। अभी तक वैसे आम आदमी के दिमाग में बैठ गया बिना तेल के बॉइल्ड ही खाना पड़ेगा, पर ऐसा नहीं है।
oil जो डाला जाता है खाने में, आप देखिएगा oil में कोई टेस्ट नहीं है। एक उंगली लेके oil में डालिए और अपने जबान में लगाइए, देखिए टेस्ट वेस्ट कुछ है नहीं, मतलब तेल का कोई टेस्ट होता ही नहीं है। टेस्ट होती है मसाले का, जैसे ही हल्दी, धनिया, जीरा, मिर्ची, नमक, हल्दी और प्याज, टमाटर और अदरक, लहसुन, हम इन सबको अलाउ कर रहे हैं, हम सिर्फ oil को अलाउ नहीं कर रहे हैं। पर सवाल ये आता है कि इनको बनाएं कैसे, इनको बनाएं कैसे, मतलब सारे मसाले होंगे, सारे और इंग्रेडिएंट्स होंगे, सिर्फ तेल नहीं होगा। तेल के बिना इनको छोंकना पड़ेगा और इसके लिए हम लोग zero oil की जो कुकिंग का है, छोंकने वाला प्रोसेस सिखाते हैं हार्ट के पेशेंट्स को। तो zero oil का मतलब है एक बूंद भी तेल नहीं डलेगा और मसाले सेम टू सेम होंगे, टेस्ट सेम होगा। मैं लोगों को बोलता हूँ आपको टेस्ट चाहिए या तेल चाहिए, तो वो बोलते हैं नहीं मुझे तेल नहीं चाहिए, मुझे टेस्ट चाहिए। मैं बोला फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपको तेल चाहिए तो मैं नहीं दे पाऊंगा, पर अगर टेस्ट चाहिए तो सेम टू सेम टेस्ट होगा। हमारी जो कुकिंग प्रोसेस है उससे खाने का स्वाद सेम टू सेम रहेगा, क्योंकि सारे मसाले हैं और वो पके हुए हैं, खाली तेल नहीं है।
जी बिल्कुल, जैसे कि आपने कहा कि इस प्रोसेस के बारे में आप बताएंगे, बिल्कुल जानूंगी आपसे, लेकिन अगले कॉलर छत्तीसगढ़ से हमारे साथ, उनका सवाल जानते हैं। Hello.
Hello.
Hello, D के तिवारी जी, बताएं क्या सवाल है आपका?
हाँ मैडम नमस्ते।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब नमस्कार।
हाँ नमस्कार, बोलिए साहब।
सर मैं छत्तीसगढ़ रायगढ़ से डी के तिवारी बोल रहा हूँ।
हाँ
जी।
मैडम मेरा डॉक्टर साहब 2008 में मई में 25 मई 2008 को हार्ट अटैक आया था।
जी। जी।
उसमें एंजियोप्लास्टी मेरी हुई थी अपोलो हॉस्पिटल छत्तीसगढ़ में।
जी।
और मैडम इसमें एक साल बाद मेरे को फिर सेम वही डेट पे वही तारीख पर फिर अटैक आया था। तो उस पर डॉक्टर साहब दोबारा फिर मेरा एंजियोप्लास्टी किया गया था।
जी।
तो जब मेरे को स्टेंट लगाया गया था उस स्टेंट के पहले फिर cholesterol जमने लग गया था।
हम्म। हम्म।
तो डॉक्टर साहब बोले मेडिसिन से धीरे धीरे ठीक हो जाएगा, दोबारा उसको करने की जरूरत नहीं है बोले थे।
जी।
और उसके अंदर मेडिसिन कंटिन्यू ले रहा था। तो मैं हर छह महीने में हॉस्पिटल में दिखाता मैडम।
हम्म।
तो अभी मेरी स्थिति तो ठीक है, ई सी जी वगैरह, इको, टी एम टी सभी टेस्टिंग मेरे होते हैं। तो डॉक्टर साहब बोलते हैं हार्ट ठीक है, लेकिन कभी कभी मेरे को उस टाइप के सिम्टम्स फिर आने लगते हैं।
अच्छा,
जी।
तो उसमें कुछ यहाँ जो मेडिसिन वगैरह दे रहे हैं कि उसमें कुछ और कोई ऐसा कोई विशेष कुछ दवा या कुछ इस टाइप का ऐसा है कि मेरे को आने वाले भविष्य में इस टाइप का ना हो?
देखिए मैं आपको बता दूं, ये जो आपका केस है ये बहुत कॉमन सा केस हो गया आजकल कि एंजियोप्लास्टी हो गई और फिर से दोबारा एंजियोप्लास्टी की नौबत आ गई या दोबारा एंजियोप्लास्टी हो गई। मेरे पास ऐसे ऐसे पेशेंट है जो 12 स्टेंट लगा चुके हैं अभी तक, 2, 4, 5, 6 स्टेंट तो आजकल कॉमन बात हो गई है। और इसका कारण अगर देखेंगे तो वो कारण सेम है कि ब्लॉकेजिंग रोका नहीं जा रहा है। अगर ब्लॉकेजिंग रुक जाए, अगर आपकी cholesterol 130 से कम ला दें, ट्राइग्लिसराइड 100 मिलीग्राम से कम ला दें और खाने में zero oil का खाना बना दें, उसके संग जो और प्रिकॉशंस है उनको ले लें, तो ये ब्लॉकेज बढ़ेगी नहीं, ये ब्लॉकेज घटता जाएगा। और इसके लिए आपको मैं ये एडवाइस दूंगा कि आप कलकत्ता या छत्तीसगढ़ के आसपास, उधर हैदराबाद में भी आके या दिल्ली आके हम लोग को दिखा सकते हैं।
और इस प्रोसेस में हम आपको सिखाएंगे किस तरह से चलें कि स्टेंट फिर से रीब्लॉक ना हो और जो ब्लॉकेज हो चुका है उसको धीरे धीरे कम कर दिया जाए। और अगर ये बीमारी बढ़ेगी तो आगे आपको बाईपास सर्जरी या फिर से एंजियोप्लास्टी करना पड़ेगा, तो उसकी नौबत ना आए, उसके लिए आप ये जो zero oil का खाना बता रहे हैं उसको फॉलो करिए।
जी बिल्कुल। चलिए इसी के साथ अगले कॉलर भी मुंबई से हमारे साथ जुड़ चुके हैं डॉक्टर साहब। हेलो।
My name is Murali.
या टेल मी प्लीज।
जी मुरली जी बताएं क्या सवाल है?
अच्छा, मुझे टेकीकार्डिया का प्रॉब्लम है, तो उसके लिए कौन सा ट्रीटमेंट है वो प्लीज बताएंगे आप, उसका
हाँ हाँ, देखिए
जी
प्रिवेंशन।
टैकीकार्डिया में हार्ट की स्पीड बढ़ जाती है और आदमी को पैल्पिटेशन, धड़कन तेज लगता है। इसके लिए पहला काम तो हम लोग करेंगे, एलोपैथी की कुछ दवाइयाँ होती है जो एक बार हार्ट की स्पीड को कम करवा देता है। उसके बाद हम इसको इन्वेस्टिगेट करवाएंगे कि ये क्यों हो रहा है। अगर अंडरलाइंग कोई ब्लॉकेज है तो उसको तो सीटी स्कैन से ही पता चलेगा, और अगर कोई का एंग्जाइटी प्रोसेस है तो सीटी स्कैन क्लियर आएगी। तो आपको आगे जाके सीटी कोरोनरी स्कैन करना चाहिए, जो कि हार्ट के लिए एक स्कैनर आ गई है आजकल, जिसमें एंजियोग्राफी कराने की ज़रूरत नहीं है। आप जाइए, एक दो मिनट में आपके हार्ट के अंदर की ट्यूब को देख के बता देंगे कितनी ब्लॉकेज है। तो आपके लिए एडवाइस है कि आप सीटी स्कैन कराइए और अभी दवाई लेके एक बार हार्ट की स्पीड को कम करवा लीजिए, टैकीकार्डिया को ठीक करवा लीजिए।
जी डॉक्टर साहब, एक और कॉलर पंजाब से हमारे साथ, उनका सवाल भी जानते हैं। हेलो।
हाँ जी, हेलो।
निधि जी, निधि जी स्वागत है आपका, बताएं क्या परेशानी है आपकी?
हेलो मैम जी नमस्कार।
जी नमस्कार।
नमस्कार।
मैं आपकी बहन, मैं अपनी बहन के बारे में पूछना चाहती हूँ कि उसको लेफ्ट साइड में दर्द हुई थी,
जी। जी।
हम्म हम्म।
उसका बीपी लो हुआ था एकदम,
जी।
तो उससे अभी उसको ना पंद्रह से बीस दिन के बाद उसको फिर दर्द होती है,
जी। और भी कोई परेशानी?
तो उसके लिए कोई उपाय? हाँ जी।
देखिए,
और भी कोई परेशानी है इसके साथ?
नहीं, बस उसको सिर्फ दर्द ही होती है, बाकी और कोई नहीं।
ये
फिर जब एक, एक दिन दर्द हुई, दो दिन दर्द हुई, फिर ठीक हो जाती है।
जी।
ये जो दर्द है ये हार्ट की हो सकती है। अगर लेफ्ट साइड में छाती में पेन हो रही है तो हार्ट की पेन हो सकती है। तो इसके लिए जो इनको करवाना चाहिए वो पहले तो ईसीजी करा लें, और ईसीजी में थोड़ी बहुत भी फ़र्क हो तो आगे जाके इनको एंजियोग्राफी नहीं करा के सीटी कोरोनरी एंजियोग्राफी कराना चाहिए, पता करना चाहिए कितनी ब्लॉकेज है। और अगर आ, इसमें कोई पाँच सात हज़ार रुपये खर्ची होती है, पर अगर और भी कम करना चाहें तो इसके लिए एक सीटी स्कैन को छोड़ के एक टीएमटी होती है उसको भी कराया जा सकता है। पर I would recommend आप सीटी कोरोनरी स्कैन कराइए, और ये मेरे ख्याल से जलंधर में भी हो जाता है और आ, ये लुधियाना में भी हो जाता होगा, और आ, अगर दिल्ली में आएंगे तो हो ही जाएगा, चंडीगढ़ में हो जाती है। सीटी स्कैन आपको करना चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, नागालैंड से कॉलर जुड़ चुके हैं और जानना चाहते हैं वो zero oil के ही बारे में, तो उनका सवाल भी जानते हैं। हेलो। हेलो दीन बंधु जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका, बताएं क्या सवाल है?
हेलो।
नहीं, मेरा सवाल है जो zero oil कुकिंग का थोड़ा विस्तार से बताएँ तो थोड़ा ठीक रहता है कि कैसे बनता है वो।
जी। जी।
मैं आपको कैसे बनता है वो बता दूँ कि जैसे हम लोग खाना जब बनाते हैं तो क्या करते हैं, कढ़ाई चढ़ाते हैं और उसमें पहला स्टेप है वो तेल डाल देते हैं। वो तेल डालने का कोई ज़रूरत नहीं है। पहले आप सबसे बढ़िया होगा नॉन स्टिक पैन ले लें और उसमें पहले जीरा डाल दें और जीरा के साथ कुछ राई और कुछ तेज पत्ता, करी पत्ता वो सब डाल दें और इसको ड्राई रोस्ट करते जाइए। मसाले को रोस्ट करना या फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। जब रोस्ट हो जाएगा, मसाले पक जाएँगे। अब इसमें आप प्याज डाल दीजिए और प्याज को हिलाते जाइए। प्याज का जब पानी पूरा ख़त्म होने लगे तब प्याज की टेम्परेचर और बढ़ेगी तो चिपकना चालू होगा। तो थोड़ा सा पानी का छींटा डाल दें या एक चम्मच पानी लेके उसमें उसमें डाल दें और ठंडा होते ही फिर प्याज घुमाते रहिए। अब प्याज के साथ सारे तरह के मसाले डाल दीजिए, हल्दी, धनिया, जीरा, नमक, मिर्ची और उसके संग अदरक लहसुन भी डालना हो वो सारा को आप ऐसे ही भूनते जाइए और जहाँ चिपकने लगे एक चम्मच पानी डालिए, फिर वो पानी को उड़ाइए और इस तरह से 10-12 चम्मच तक कर लिया तो ये पूरा मसाला रोस्ट हो जाएगा, स्वाद पूरी निखर आएगी। अब टमाटर डालिए और फिर 2-3 चम्मच तक इसका पूरा पानी सुखाइए। पहले टमाटर में जितनी पानी है वो जब ख़त्म हो जाएगी तो ग्रेवी करीब करीब बन गई आपकी। और इसमें अगर और थोड़ा सा और भूनना चाहें और जब ये ग्रेवी बन जाए इसमें सब्जी डालिए, इसमें दाल डालिए, ऊपर से गरम मसाला या जो भी डालना है, ऊपर से जो भी उसको सजाना हो वो सब कर सकते हैं। मतलब सारे मसाले होंगे, कुकिंग सेम होगा, खाली तेल नहीं होगा। और इस तरह के हजारों डिशेस बन सकते हैं बिना ऑयल के। और इसके ऊपर हमारी बहुत सारी किताबें भी हैं।